दोस्तों कि आप भी कई सालों से, कई महीनों से, कई दिनों से नौकरी की तलाश कर रहे हैं लेकिन अब हाट चुके हैं क्योंकि करोना काल के दूरान नौकरियों का क्या हाल है वो हम ऐसे और आप से छिपा नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं ऐसे लोगों को भी जाती हूँ जो कई सालों से अच्छी खासी नौकरी कर रहे थे, अच्छा खासा पैसा कमा रहे थे, लेकिन फिर उनको समझ में आ गया कि नौकरी से कहीं ज़ादा बेटर है अपना बिजनस शुरू करना, लेकिन बिजनस को लेकर हर कि कि क्या हमारा बिजनस चलेगा कि नहीं चलेगा, ऐसा नहों कि जो बचा कुछा पैसा था वो भी बिजनस में डूट जाए, तो आज हम आपको यहीं बताने वाले हैं कि ऐसे कौन से बिजनस हैं, जो कम लागत में शुरू करे जा सकते हैं और अच्छा पैसा आप कमा सकते है इससे पहले आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो अंतर तक देखेगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि किस तरह के वीडियो आप आगे देखना चाहते हैं और कौन-कौन से ऐसे बिजनस आइडियास हैं जो आप हमारा सा शेयर करना चाहते हैं और बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाईएगा तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसे बिजनस की जो एक समय में 80 रुपे में शुरू किया गया था और आज 800 करोड का हो गया है बिजनस है पापड का मातर 80 रुपे से शुरू हुआ लिजज़त पापड का बिजनस आज 800 करोड का बन चुका है सोच क्या रहे हैं घर की महिलाएं या इंटरनेट से तुरंत इस हुनर को सीख डालिए और शुरू कर दीजिए अपना ब्रैंड क्या पता अगला नंबर आपका हो दूसरे जिस बिजनस की बात करूँगी वो आजकल ऑनलाइन हो गया है बात कर रहे हूं कोचिंग सेंटर्स की आजकल नौकरियों में इतनी सैलरी नहीं है जितनी कोचिंग सेंटर्स की कमाई अगर आपकी भी किसी विशे पर अच्छी पकड़ है तो कुछ बच्चों के साथ एक छूटे से कमरे में भी आप अपने सेंटर की शुरुआत कर सकते हैं अगला बिजनस जो आप बहुत ही कम लागत में शुरू कर सकते हैं वो है पॉपकॉन का बिजनस रेडी मेड पॉपकॉन के पैकेट अगर कभी खरीदे हों तो उनकी आस्मान छूती केमतों का अंदाजा आपको होगा हाला कि आपको जानकर हैरानी होगी कि जिन मक्के के दानों से ये बनते हैं वो सीजन में काफी सस्ते रेट पे मिल जाते हैं आप दुकान से इसे खरीच सकते हैं पॉपकॉन बना कर बेटर दामों में बेच सकते हैं फूट जूस शॉपक का भी बिजनस एक ऐसा बिजनस है जो आपका अलागत में शुरू करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं एक जूसर मशीन के साथ आप अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं बगीचे वालों से आपको फल कम कीमत में मिल जाएंगे आज कल स्वास्ते के प्रती बढ़ती चाग रूपता से शायद ही कोई जूस शॉप खाली दिखती हो इंटरनेट कैफे भी एक अच्छा बिजनस हो सकता है अगर आप ये आचिकल अपने लैप्टॉप या डेक्स्टॉप पर अपने ही इंटरनेट कनेक्शन के साथ पढ़ रहे हैं तो बस एक प्रिंटर ओल ले आएं रिजल्ट देखना, सरकारी नौकरियों से संबंदित फॉर्म भरना, जानकारी लेना, एडमिट कार्ट, प्रिंट करना आधी जैसे कामों से भी आप अच्छी कमाई कर सकते हैं मुबाइल रिचार्ट शॉप, हम सब जानते हैं ये बिजनस आज की डेट में कितना ज़्यादा फल पूरा है आजकर कई सारे ऐसे पेमेंट एप हैं जो ओनलाइन रिचार्ट की सुविदा प्रधान करते हैं लेकिन अभी भी ग्रामीन परिवेश में कई ऐसे लोग हैं जो मुबाइल शॉप से ही रिचार्ट करना पसंद करते हैं ऐसे में आप ये सुविदा लोगों को महिया करा कर अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं रिचार्ट के अलावा अन्य ओनलाइन सर्विसिज भी आप अपनी दुकान में उपलब्ध करा सकते हैं भाग दौर बरी जिंदगी में खाने पीने का होश लोगों को कम रहता है बिना खाई घर से निकल जाना और दफ्तर में भी कुछ ना खाना ये लोगों की आदत बन गई है हाला कि ऐसे में अगर रास्ते में कोई बढ़िया सी नाश्टे की दुकान दिख जाए तो बिना रुके लोग रहने ही बाते इस ते चाय नाश्टे का ये बिजनस आपके लिए काफी उपयोगी हो सकता है सिलाई कड़ाई के अगर हम बात करें तो सिलाई कड़ाई हर कहीं किसी भी आप चपा पे खोलने वो चलेगी ही चलेगी ये हुनर अगर आप में है तो आप ये बिजनस शुरू कर सकते हैं एक छोड़ी दुकान में कुछ ओर्डर्स के साथ इसकी शुरुवात की जा सकती है जैसे जैसे आपकी कारिगरी की धाग जमती जाएगी वैसे वैसे मुनाफिक के चांसिस बढ़ते जाएंगे और अगर आप में टैलेंट है बोलने का या पर किसी चीज में आप काफी जादा महारत हासिल है किसी वीक शेत्र में आप टैलेंटिट है तो आप एक अच्छे ब्लॉगर बन सकते हैं कुछ लोग बाते कम करते हैं पर सोचते जादा हैं ऐसे लोग अमोमन कागज या नोटपैट पर अपने विचार उतारते हैं अगर आप भी उनमें से एक हैं तो आप ब्लॉगिंग या हिंदी में कहें तो लेक लिक कर पैसा कमा सकते हैं बस कम्प्यूटर और इंटरेट के साथ ये शुरू किया जा सकता है अगर आप ब्लॉगिंग बड़ इस तरफ पर करना चाहते हैं तो आप अपनी खुद की वेब साइट शुरू कर सकते हैं यूट्यूबर यूट्यूबर आजकल बहुँजावार ट्रेंड में हैं तो आप यूट्यूब पर भी अपना टैलेंट कोट्वे कर सकते हैं यूट्यूब एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जो हम वीडियोज अपलोड करके काफी पैसा कमाया चाह सकता है ये अव विश्विस्निय प्रन्तु सच है कि ऐसा करके लोग करोड़ पती बने हैं हाला कि यूट्यूब पर जमने के लिए थोड़ा वक्त लगता है पर अगर आप अपनी क्रियेटिविटी से दर्शकों की नफ्स पकट जाएं और धैरे रखें तो निश्चित ही आप भी इस प्लाटफॉर्म का फायदा उठा सकते हैं अगर आप घुनने फिरने का शौक रखते हैं तो फोटोग्रफी आपके लिए एक अच्छा उप्शन हो सकता है जब से लोगों के हाथ में स्मार्टफोन आया है हर कोई फोटोग्रफर बन गया है हलांकि अगर इस शौक को थोड़ा सीरियसली लिया जाए तो मुनाफ़े का सौधा हो सकता है थोड़े से इंवेस्टमेंट से आप एक DSLR कैमरा ले सकते हैं और अपना काम शुरू कर सकते हैं आज कल वेडिंग शूट्स के लिए फोटोग्रफर्स की भारी डिमांड रहती है तीफिन सर्विस ये भी अच्छ ओप्चन है आज कल लोग काम के चक्कर में अपने परिवारों से दूर रहते हैं इन में से कुछ ऐसे हैं जो खाना बनाना भी नहीं जानते वहीं कुछ ऐसे हैं जिने खाना बनाना तो आता है लेकिन बनाने का टाइम नहीं है ऐसे में टीफिन सर्विस से आप इन लोगों की मदद भी कर सकते हैं और मुनाफ़ा भी कमा सकते हैं शुरुवात के लिए आप अपने आस पास ही कुछ लोगों को ढून लें जिने इस सुविधा की ज़रूरत हो अगर आपके कॉंटाक्ट्स अच्छे हैं तर कंसल्टेंसी भी आप खोल सकते हैं अगर आपकी लोगों के बीच पेचान अच्छी है और आपका सोशल सर्कल बढ़ा है तो आप अपनी कंसल्टेंसी शुरू कर सकते हैं कंपनिया ऐसी कंसल्टेंसी को नौकरी के लिए सही व्यक्ति तलाशने के लिए संपर्क करती हैं बदले में इसमें अच्छा कमिशन मिलता है अगर आप किसी ऐसी जगा रहते हैं जो अट पर टूरिजम की संभाब ना है तो यह तमाम वो बिजनस थे जिसमें आपको जादा पैसा नहीं लगाने की जरूरत सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक अच्छा कॉम्निकेशन डेवल होना चाहिए आपको यह बता होना चाहिए कि आप इस तरह के टैलेंट को पोट्रे कर सकते हैं आपको यह पता होना चाहिए अगर आप इसमें शुरू करना चाहते हैं तो कौन सी जगा की क्या स्पेशालिटी है कहां घूमना जाया जा सकता है ताकि आपके साथ घूमने वाला आपके साथ कमफरेबल फील करें और हाँ साथ ही साथ उसको ऐसा लगे कि आपको घूमने के साथ साथ उसने कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई है जिससे आप आज तक नदारत थे तशलिए आप हमारे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा और ज़रूर बताएगा किस तरह के वीडियोज आप देखना चाहेंगे